दोस्तों, मेरा एक दोस्त है, उसका घर जंगल तरफ़ है, यानी उसके घर के आसपास बहुत सारे पेड़ पौधे हैं। बोल दो जंगल ही है उसके घर, और वो अधिकतर वो लोग खेती बाड़ी करते हैं मेरे दोस्त लोग। अधिकतर वो लोग जैसे खेती बाड़ी होता है ना, जैसे मक्का, ये बजरा, ये सब, वो सब ज़्यादा खेती करते हैं वो सब मेरे दोस्त सब। मौसमी खेती बोल दो, जैसे बरसात के समय, बरसात में ही ज़्यादातर खेती करते हैं वो लोग। यानी बरसात में बहुत सारे वो लोग मक्का यानी उपजाते हैं, मक्का खेती बहुत सारे करते हैं। जंगल एरिया में आप कहीं जा गए होंगे तो देखे ही होंगे या किसी से सुने ही होंगे कि जंगल एरिया में किस तरह से खेती बाड़ी होते हैं। मेरा दोस्त बोल रहे थे कि अधिकतर खेती बाड़ी में ये मक्का कर ही खेती करते हैं और मक्का कर चलाना यानी सबसे हाई यानी उसका बेनिफिट होता है। यही वो बोल रहा था मेरा दोस्त। यानी मक्का उपजा कर उसको बिक्री करते थे तो सीज़न में उन लोगों को लाख डेढ़ लाख आसानी से कमाई हो जाता था। ऐसा होता है, हर साल ऐसा होता है, वो बोलता है मेरा दोस्त। मेरा दोस्त बोल रहा था ये जो मक्का वो बिक्री करता है वो यानी घर के आसपास कुछ होते हैं जो यानी लोकल में जो होते हैं, जो व्यापारी होते हैं, डीलर होते हैं, उन्हीं लोग को बेचता है मेरा दोस्त। तो वो लोगों को ज़्यादा रेट बिक्री होता करता है तो ज़्यादा रेट नहीं मिलता है मेरे दोस्त को। मेरा दोस्त एक तरकीब निकाला, क्योंकि जो मक्का बिक्री करता था उसको कम रेट मिलता था तो उसको बेनिफिट नहीं होता था, तो एक तरकीब निकाला और mini rice mill machine खरीद लिया। उसमें फ्लोर मिल भी ज्वाइंट था, यानी दोनों साथ में थे। अब मेरा दोस्त क्या करता है कि वो जो सारे मक्का यानी उसके जो जितने भी मक्का वो उनके खेत में निकलते हैं वो मक्का को बेचता नहीं है, बस सारे मक्का को दर्रा कर देता है। यानी वो जो फ्लोर मिल साथ में है, यानी राइस मिल मशीन में जो साथ में फ्लोर मिल में है, उसमें दर्रा वाला जाली डालकर यानी सारे मक्का को दर्रा बनाकर फिर सेल करता है। मेरा दोस्त बोल रहा था ये जो राइस मिल मशीन वो करीब यानी पच्चीस से तीस हज़ार के आसपास ऐसे ही है, इतना ही लगा है ऐसा बोल रहा था। जैसे पहले मेरा दोस्त मक्का को करीब बारह तेरह पंद्रह ऐसे बिक्री करता था मक्का को, अब वही मक्का को दर्रा बनाकर बिक्री करता है तो बीस बाईस ऐसे उसका रेट चला जाता है। तो मेरा दोस्त को काफ़ी बेनिफिट होता है। अब मेरा दोस्त जैसे बड़े बड़े डेयरी फार्म होता है, गाय फार्म होता है, भैंस फार्म होता है, जैसे कुछ लोग सुअर को भी खिलाने के लिए ले जाते हैं, तो ऐसे ऐसे बड़े बड़े फार्म में कांटेक्ट किए हुए हैं, वही लोगों को सेल करता है। जैसे अपने घर में ही वो सारा कुछ जो मक्का होता है उसको दर्रा करके यानी बोरी में पैक कर देता है, उसके बाद कांटेक्ट करता है, फिर वो जितने डिमांड होता है उस हिसाब से लेके दे देता है वो लोगों को। वो लोगों को भी बीच में जो दलाल लोगों का यानी बीच में नहीं पड़ता है तो उन लोगों का भी कुछ सस्ता पड़ता है, तो डायरेक्ट यानी ये डेयरी में ही सेल कर देता है तो दोनों तरफ़ से दोनों लोगों को फ़ायदा हो जाता है। के आसपास भी बहुत बिक्री हो जाता है बोलता है मेरा दोस्त। जैसे कोई दो चार ऐसे गाय पाले हुए रहते हैं, भैंस पाले हुए रहते हैं, वो लोग खरीद के ले जाते हैं। दोस्तों, मैंने भी ये जो दर्रा यानी दर्रा पीस के देखा हूँ, जैसे ये दर्रा होता है वो यानी जो आटे से बहुत फास्ट दर्रा बनता है गेहूँ का या मक्का का, यानी फास्ट दर्रा बनता है। मैंने दर्रा बना रहे थे, जैसे मेरा है सिक्स एन हंड्रेड मॉडल वाला, उसमें मिनी फ्लोर मिल है तो उसमें मैंने दर्रा बना रहा था तो एक घंटा में करीब डेढ़ सौ के जी आसानी से दर्रा यानी दर्रा यानी दर्रा पिसाई हो जाता है। मेरा दोस्त तो बोलता है अब तो आजू बाजू जो उसके घर आसपास जो किसान है उन लोगों से भी ये मक्का खरीद के दर्रा बना के आगे सेल करता है, इस तरह से बोलता है मेरा दोस्त। वो जो मिनी फ्लोर मिल है उसको तो उसके घर वाले कोई भी एक सदस्य आसानी से चला लेते हैं, उसमें कोई झंझट नहीं होता है, बोल रहा था मेरा दोस्त।